Hello everyone, welcome to the new world with IITian Thinking. तो दोस्तों हम फिर से पांच क्वेश्चन ले चुके हैं, ठीक है, जो कि आपको बताएंगे और ये सारे पीवाईक्यू क्वेश्चन है। ये हमारा तीसरा लेक्चर है। तो आपके नीट के एग्जाम आने वाले हैं, तो हमारा मोटिव है इन क्वेश्चनों के थ्रू आपको पूरी organic chemistry रिवाइज हो जाए, रिएक्शन मैकेनिज्म, जीओसी, सारे कॉन्सेप्ट जो है, और आपका थोड़ा कॉन्फिडेंस भी इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, इन क्वेश्चन को सॉल्व करके, क्योंकि ये सारे नीट में पीवाईक्यू पूछे गए हैं। और इन क्वेश्चनों के थ्रू जो भी ट्रिक टेक्निक मिलेगा ना, मैं आपको कम समय में टू दी पॉइंट चीज़ें बताने वाला हूँ, ठीक है। तो एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और जो भी कॉन्सेप्ट होगा, नई बातें निकल के आएंगे, आप नोट करके चलना, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करना। चलो हमारा पहला क्वेश्चन देखो ये था, ठीक है। देखो पहले क्वेश्चन में आपको कई सारे रिएजेंट थे, हम एक एक करके लेंगे। देखो पहले स्टेप में NaCN given था, तो साइनाइड पे नेगेटिव होगा, ये मेटल है तो इस पे पॉजिटिव होगा, ठीक है ना। तो ये क्या करेगा बेसिकली इस इसको हटाएगा, ठीक है ना, और ये वाला यहाँ आके लग जाएगा। न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन आपने पढ़ा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, साइनाइड आ गया, ठीक है। अब देखो अगले स्टेप में हमारा क्या गिवन था, अगले स्टेप में निकिल एच टू गिवन था ना, तो जो कि रिडक्शन कर देगा। किसका रिडक्शन कर देगा, इस कंपाउंड का। हमने पेन देखो साइनाइड जो है ना, इसको क्या कर देगा, C H two N H two में चेंज कर देगा, अमाइन में चेंज कर देगा। तो सी एच टू एक था ही, इस वाले को सी एच टू और एन एच टू में चेंज कर देगा, कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। अब देखो अगले स्टेप में हमारा क्या गिवन था, अगले स्टेप में हमारा एसिटिक एनहाइड्राइड गिवन था। कभी कभी ये ए सी टू ओ लिख के आता है, या कभी कभी C H three C O O ऐसे भी लिख के आता है, तो आप याद रख लेना, ठीक है ना। तो बेसिकली इस सिस्टम में होता कुछ नहीं है, ये नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, ठीक है। ये लोन पेयर क्या करेगा, इसके यहाँ इस कार्बन के इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर पर अटैक करता है, ठीक है ना, क्योंकि ये कार्बन पॉजिटिव होगा, कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ऑक्सीजन पे नेगेटिव होगा। ये जैसे ही यहाँ अटैक करेगा इस पॉजिटिव पे, ये बॉन्ड ऐसे ओपन होगा, यहाँ आएगा नेगेटिव, फिर ये नेगेटिव वापस आएगा और ये पूरे ग्रुप को लिविंग ग्रुप की तरह बाहर निकाल देगा। तो हमारा जो इलेक्ट्रोफाइल है वो क्या है, ये वाला पार्ट है, ये वाला हमारा जाके यहाँ पे जुड़ जाएगा, ठीक है। तो देखो C H three C H two C H two ऐसे था और एन एच, एन एच पे ही जाके जुड़ा है ना, तो एन एच और ये वाले पार्ट को जोड़ दो, ये कार्बोकैटायन है, मतलब ऐसे लिख देता हूँ मैं सी, ठीक है, और डबल बॉन्ड ओ और सी एच थ्री, ठीक है, ये सी एच थ्री हमने नाइट्रोजन से जोड़ दिया, तो हमारा यही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ठीक है, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगर दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में पूछना। चलो दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखो दूसरा क्वेश्चन क्या बोलता था कि सी एच टू और C H C L given था, C H three C H two और सी एल गिवन था, ठीक है। एक और था C H two C H C H two C L given था, और एक में क्या था, तीन ये गिवन था, ठीक है। तो बोला था which of the following is least reactive, ठीक है, least reactive towards nucleophilic substitution reaction बोला था, इसका एसएन रिएक्शन कराया जाता है तो ये कौन सा है जो लीस्ट रिएक्टिव होगा। तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में क्या होता है, जो भी हैलोजन गिवन होता है ना, हम उसको क्या करते हैं, बाहर निकाल के कार्बोकैटायन बनाते हैं। ये कार्बोकैटायन बनेगा, यहाँ पे कार्बोकैटायन बनेगा, यहाँ पे कार्बोकैटायन बनेगा और यहाँ पे कार्बोकैटायन बनेगा। अब देखो तो अगर कार्बोकैटायन ज़्यादा स्टेबल होता है, ठीक है, तो वहाँ पे एस एन वन रिएक्शन होती है। अब ध्यान देना कहाँ कहाँ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन पॉसिबल नहीं होती। अगर कभी भी डबल बॉन्ड की जस्ट बगल कार्बन मतलब ऊपर कार्बोकैटायन आ जाए तो वहाँ पे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन पॉसिबल नहीं होती। या आपके पास कभी भी ब्रिज पे कार्बोकैटायन आ जाए, जैसे ऐसे देखो मैं बना देता हूँ, यहाँ पे कार्बोकैटायन आ जाए तो यहाँ पे भी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन नहीं पॉसिबल होती। तो देखो ये डबल बॉन्ड पे यहाँ कार्बोकैटायन है, ठीक है ना, तो यहाँ पे मान न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन पॉसिबल ही नहीं होगा तो यही लीस्ट रिएक्टिव हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा, ठीक है ना। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखो <clears throat> अगर कहता मोस्ट रिएक्टिव तो मोस्ट रिएक्टिव कौन सा हो जाता है, ये हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे रेजोनेंस हो रहा है। रेजोनेंस कैसे हो रहा है, देखो हम ऐसे ही बता देते हैं, हाइड्रोजन नहीं लगा रहे, देखो ये कार्बोकैटायन रेजोनेंस कर रहा है, ठीक है ना, और यहाँ पे हाइपर कंजुगेशन हो रहा है, तो resonance is more dominating than hyper conjugation, फिर इंडक्टिव, ठीक है। तो मोस्ट रिएक्टिव बोलता है तो ये हो जाता है क्योंकि यहाँ पे स्टेबिलिटी बढ़ रही है कार्बोकैटायन की, ठीक है। चलो तीसरा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है तीसरा क्वेश्चन। तो बोला था इनाइसोमर, बताओ कौन से पेयर हैं जो इनाइसोमर है। तो इनाइसोमर का तो मैं ऐसा कॉन्सेप्ट बताऊंगा ना, कभी आप जिंदगी में भूलोगे ही नहीं, ठीक है, टेंशन ही मत लो। इनाइसोमर दो तरीका बताऊंगा इनाइसोमर निकालने का, ठीक है। एक एक एग्जाम्पल और लिख देता हूँ, बस अपना काम कॉन्सेप्ट उतने से मैं समझा दूंगा आपको, ठीक है। एच और यहाँ पे ओ एच एच, ठीक है। अगर इनाइसोमर किसे कहते हैं, ऐसे कंपाउंड जो आपस में मिरर इमेज तो हों लेकिन वो कैसे हों, नॉन सुपर इम्पोजिबल। जैसे देखो, अब देखो इनमें बताना ये क्या इनाइसोमर है, तो देखो कॉन्सेप्ट क्या कहता है हमारा, अगर दो कंपाउंड आपस में मिरर इमेज हो, मतलब मिरर इमेज मतलब यहाँ पे मिरर रख दो, ठीक है। अब मिरर रखने के बाद आपका शकल आगे दिखने लगेगा, ठीक है ना। तो अगर कोई चीज़ ये देखो ओ एच राइट पे है, राइट पे है, तो ये लेफ्ट में होना चाहिए यहाँ पे, तो देखो लेफ्ट में है, हाँ ये मिरर है, यहाँ पे देखो राइट में तो लेफ्ट में, हाँ यहाँ पे लेफ्ट में हो गया, मिरर है। तो ऐसे कंपाउंड जो आपस में क्या हो, मिरर इमेज तो हो, इनाइसोमर का डेफिनेशन ही होता है क्या, मिरर इमेज हो। और कैसे मिरर इमेज होने चाहिए, नॉन सुपर इम्पोजिबल। मतलब नॉन सुपर इम्पोजिबल मतलब समझते हो कैसे, देखो अगर हाथ है ये मेरा, हम अपने हाथ को एक दूसरे एक ऐसे रख दें तो अंगूठा अंगूठा के ऊपर आ रहा है, ये वाली अंगूरी, ठीक है ना, उंगली या इस पे आ रही है, ये मिडिल मध्यमा इस पे आ रही है, अनामिका इस पे आ रही है, तर्जनी एकदम तर्जनी पे आ रही है। तो देखो कौन साइड कर गए ना, और मिरर इमेज कम नहीं होते जब नॉन सुपर इम्पोजिबल कम नहीं होते जब ऐसे देखो अंगूठा पे ये वाली उंगली आ रही है, देख रहे हो, और अंगूठा कहीं और जा रहा है, तो ये नॉन सुपर इम्पोजिबल है। तो देखो अब इसको उठा के इसके ऊपर रख दो, तो देखो यहाँ पे राइट साइड में एच है, यहाँ पे ओ एच है, तो अलग अलग एटम आ रहे हैं ना, अलग अलग, तो ये non super imposable mirror image है, ठीक है ना। देखो सबसे पहले हमने शीशा लगाया, ये मिरर इमेज है। अब एक के ऊपर एक उठा के रख दो, अगर वो एक ओ एच ओ एच के ऊपर नहीं आ रहा है तो non super imposable mirror image है, ठीक है। तो ये ऐसे ही मिरर इमेज को इनाइंसोमर कहते हैं। क्या कहते हैं? इनाइंसोमर, ठीक है ना। दूसरा तरीका यह है इनाइंसोमर निकालने का, ये दो कायरल सेंटर है। कायरल सेंटर मतलब क्या होता है, ये एक S P three hybridise carbon चार डिफरेंट ग्रुप से जुड़ा हो तो कायरल होता है। तो अगर मान लो कायरल सेंटर पे इस पे आर आ रहा है तो इस पे यस आना चाहिए, अगर इस पे यस आ रहा है तो इस पे आर आना चाहिए, तो वो हमारे क्या होते हैं, इनाइंसोमर। दूसरा तरीका ऐसे निकाल सकते हो, ठीक है ना। तो कोई डाउट कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए। बाकी प्लेलिस्ट में मैंने ना आ, ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म का टॉपिक ही पढ़ाया है, 26 मिनट का वीडियो है, सारी चीज़ें बता डाला है ट्रिक टेक्निक के साथ, प्रॉपर एग्जाम्पल विथ क्लैरिटी, कभी आपको दिक्कत नहीं आएगा तो उसे देख लेना डिटेल में, ठीक है। तो ये इस पर आगे जाने की ज़रूरत ही नहीं थी, ठीक है ना। ये तो मिरर इमेज ही नहीं, मिरर इमेज नहीं होते तो डाइस्टीरियोमर होते हैं, ठीक है। चलो देखते हैं अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अगला क्वेश्चन में पूछा था कि कौन सा ऐसा कंपाउंड है जो ऑप्टिकल एक्टिव है। तो ऑप्टिकल एक्टिव का भी मैं ट्रिक आज आपको बता देने वाला हूँ, दो ट्रिक बताऊंगा। अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री कभी भी ना क्या हो, एब्सेंट हो, पी एब्सेंट, ये ट्रिक है, N C O, plane of symmetry absent है तो मॉलिक्यूल नॉन सुपर इम्पोजिबल होगा, कायरल होगा मॉलिक्यूल और ऑप्टिकल एक्टिव होगा। और कायरल मॉलिक्यूल और कायरल सेंटर में डिफरेंस होता है। कायरल मॉलिक्यूल मतलब जिसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री क्या होती है, एब्सेंट एब्सेंट होती है, और कायरल सेंटर मतलब ऐसा S P three hybridise carbon जो चार डिफरेंट ग्रुप से जुड़ा हो। कार्बन की जगह नाइट्रोजन सल्फर भी हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, जनरली कार्बन देता है, ठीक है। तो देखो अच्छा, इनका एग्जाम में नाम लिख के दिया था तो इसका नाम क्या हो जाएगा आपको पता है, वन ब्यूटेनॉल, एक दो तीन चार, वन ब्यूटेनॉल, इसका वन क्या हो जाएगा प्रोपेनॉल, इसका two chloro butane, two chloro butane, इसका फोर हाइड्रोक्सी, ठीक है, हेप एक दो तीन चार पाँच है हेप्टेन, फोर हाइड्रोक्सी हेप्टेन। तो आप स्ट्रक्चर तो बना ही लोगे, ठीक है। तो अब देख लो ये तरीका हो गया। दूसरा तरीका, अगर कभी भी एक भी कायरल सेंटर दिख गया स्ट्रक्चर में, एक भी कायरल सेंटर दिख गया तो वो ऑप्टिकल एक्टिव होगा। क्या होगा, ऑप्टिकल एक्टिव। अब इसका उल्टा कर लेना बस, अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री है तो मॉलिक्यूल सुपर इम्पोजिबल होगा, ए कायरल होगा, ऑप्टिकल इनएक्टिव होगा, ठीक है। तो देखो कायरल सेंटर कहीं पे दिख रहा है, अब यहाँ पे प्लेन ऑफ सिमेट्री वाला कॉन्सेप्ट लगाओगे नहीं, प्लेन ऑफ सिमेट्री वाला तब देखना ना जब स्ट्रक्चर बने आए रहे, जैसे ऐसे मान लो लिखा है ना, तो यहाँ पे प्लेन ऑफ सिमेट्री लगाओ, मतलब ऐसे कट करो और फिर देखो दोनों मिरर इमेज है तो हाँ प्लेन ऑफ सिमेट्री है, और अगर मिरर इमेज नहीं है तो प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है। तो ये वाला कॉन्सेप्ट मत लगाओ, यहाँ पे कायरल सेंटर देखो, ये वाला देखो कायरल सेंटर है, हाँ कायरल सेंटर मतलब क्या होता है बताओ भाई, क्या होता है कायरल सेंटर मतलब चार डिफरेंट ग्रुप से जुड़ा होना चाहिए। तो देखो यहाँ पे ये ग्रुप क्या है, सेम है, ये ग्रुप सेम है, तो मतलब इसमें क्या है, प्लेन ऑफ सिमेट्री क्या भाई, यहाँ पे कायरल सेंटर नहीं है। कायरल सेंटर मतलब चार डिफरेंट ग्रुप जुड़े होने चाहिए, समझ रहे हो। तो ये दो ग्रुप सेम हो गए ना, आप कहाँ होगा। तो आप देखो इसमें, देखो इसमें हाइड्रोजन भी लगा के देखो, ये सेंटर कायरल है, हाँ है, ये एक अलग ग्रुप लगा है, ये अलग लगा है, ये अलग, तो एक दो तीन चार डिफरेंट ग्रुप लगे हैं और ये एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड है, तो ये मॉलिक्यूल हमारा ऑप्टिकल एक्टिव होगा, ठीक है। कोई दिक्कत? बाकी मैंने ये वीडियो, ये प्लेलिस्ट देख लेना, आपको सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगा ना। प्लेलिस्ट में होगा ट्रिक एंड ट्रिप्स करके होगा, खोज लेना, ठीक है। देखो अगला क्वेश्चन करते हैं, लास्ट पांचवा, ये चौथा था, लास्ट बोला था अगर मान लो आपके पास क्या है सी सेवन एच सिक्सटीन है, तो इसका इफ ऑप्टिकल एक्टिव है, क्या बोला, ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो कर रहा है, ऑप्टिकल एक्टिव है, तो इसका स्ट्रक्चर क्या होगा। तो स्ट्रक्चर मतलब जस्ट इसी का उल्टा केस दे दिया था इस बार, तो इसका ऐसा स्ट्रक्चर बनाओ जिसमें कायरल सेंटर दिख जाए। तो देखो बना दो भाई, कुछ भी बना दो, कुछ भी नहीं मतलब इतने एटम का बना दो, सात कार्बन थे, एक दो तीन चार, और जो भी पॉसिबल लगे, आ, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, छः और एक यहाँ पे ये और लगा दो सात। तो अब कायरल सेंटर देखो कहीं दिख रहा है, कायरल सेंटर देखो ये वाला दिख रहा है कायरल, ये अलग ग्रुप है, ये अलग ग्रुप है, ये अलग ग्रुप है, ये अलग ग्रुप है। अब हाइड्रोजन भी काउंट कर लेना, इतने आएंगे, तो ये ऑप्टिकल एक्टिव है, समझ गए। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन। बाकी कुछ डाउट हो तो कमेंट सेक्शन पूछ लेना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, ठीक है, thank you.